नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, हमारे देश में गेज कन्वर्जन के बाद में रेलवे लाइनों के चालू होने की जो गति है वह काफ़ी धीमी है। इसके कई उदाहरण हमारे पूरे देश में हैं। हाल ही में दो बड़े सेक्शनों का गेज कन्वर्जन के बाद में उद्घाटन हुआ और उन पर ट्रेनों का संचालन भी शुरू हो गया, लेकिन इसके लिए कार्य पूरा होने के लिए काफ़ी लंबा इंतज़ार इन सेक्शनों को करना पड़ा। बात कर रहे हैं हम यहाँ पर उदयपुर से अहमदाबाद के सेक्शन के बारे में, जिसमें कि पश्चिम रेलवे और उत्तर पश्चिम रेलवे दो जोन इन्वॉल्व थे। ऐसा ही कुछ दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे और मध्य रेलवे के सहभागिता वाले इतवारी, छिंदवाड़ा, नैनपुर गेज कन्वर्जन के बारे में यह कार्य भी काफ़ी धीमी रफ्तार से पूरा हुआ और हाल ही में इस पर ट्रेनों का संचालन अब जाकर शुरू हो गया है। लेकिन हमारा छोटा सा सनावद से खंडवा बाईपास केबिन और खंडवा का जो सेक्शन है, यह पश्चिम रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे और मध्य रेलवे की आपसी खींचतान में अभी तक उलझा हुआ है। इस छोटे से सेक्शन में ट्रेन चलाने के लिए जो टाइमिंग और आपसी सूझबूझ होती है उसकी कमी साफ तौर पर दिखाई दे रही है। जो बाकी के दो सेक्शन है उनके बारे में हमने आपको बताया कि वहाँ पर भी ट्रेनों के लिए लंबा इंतज़ार जनता को करना पड़ा, लेकिन जो गतिरोध थे ट्रेन चलाने के लिए ऑपरेटिंग और मेंटेनेंस से संबंधित, वह दोनों और तीनों जोनों जो भी इन्वॉल्व उनके द्वारा सुलझा लिए गए और उसका फ़ायदा जनता को ट्रेन संचालन के रूप में मिल गया। लेकिन ऐसा खंडवा सनावद के बारे में नहीं हो पा रहा है। हाल ही में जो हमारे क्षेत्र के सांसद श्री ज्ञानेश्वर पाटिल जी ने पश्चिम रेलवे मुंबई और दक्षिण मध्य रेलवे सिकंदराबाद जीएम साहब को पत्र लिखकर विभिन्न मुद्दों पर अवगत कराया और जल्द से जल्द समाधान की बात कही। दक्षिण मध्य रेलवे जीएम से उन्होंने खंडवा से आमला खुर्द के बीच में जो कार्य किया जा रहा है इसमें विद्युतीकरण भी साथ में करने की भी मांग की है, क्योंकि आने वाले समय में जो सनावद लाइन विद्युतीकरण के साथ में पूरी हो चुकी है उसको आगे आमला खुर्द तक वर्ष के अंत तक बढ़ाया जाना है। तो ऐसी स्थिति में विद्युतीकरण यदि नहीं रहेगा तो खंडवा में इंजन चेंज करके डीजल पावर लगाना पड़ेगा। ऐसी स्थिति से बचने के लिए विद्युतीकरण का कार्य इस सेक्शन में भी किया जाना चाहिए। काफ़ी अच्छी मांग उनके द्वारा उठाई गई है। वहीं पश्चिम रेलवे के जनरल मैनेजर साहब से चर्चा में उन्होंने उल्लेख किया गया कि सीआरएस अनुमति पिछले तीन महीने से मिल चुकी है, लेकिन अभी तक ट्रेनों का संचालन शुरू नहीं हुआ है। क्षेत्रवासियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग तीर्थ स्थल आने जाने वाले श्रद्धालुओं को काफ़ी असुविधा हो रही है। जल्द से जल्द ट्रेनें शुरू हो जाएं, पश्चिम मध्य रेलवे और मध्य रेलवे से सामंजस्य स्थापित कर इस मार्ग पर जल्द ट्रेनें चलाने के लिए निर्णय लिया जाए। तो काफ़ी अच्छी मांग उनके द्वारा समय समय पर जनता के हित में की जाती रही, लेकिन रेलवे विभाग का जो रवैया है वह हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं। वहीं खंडवा जंक्शन स्टेशन पर जो कार्य चल रहे तीन, चार, पाँच प्लेटफार्म पर, उसके बारे में वरिष्ठ रेलवे जानकार और पूर्व जेडआरयूसीसी सदस्य भुसावल मंडल श्री मनोज सोनी जी के द्वारा हमें बताया गया कि जो कार्य दूसरे फ़ेज़ के अंतर्गत खंडवा स्टेशन पर चालू हो गए हैं, इसमें प्लेटफॉर्म नंबर तीन और चार का विस्तार करने का काम भी शामिल है, वह भी धीमी गति से शुरू किया गया है। और पाँच छः महीने में जो सिग्नलिंग इंटरलॉकिंग के कार्य है, वह पूरे होने में लगेंगे। और खंडवा स्टेशन पर और यार्ड में निर्माण कार्य करने में सबसे बड़ा अड़ंगा इस बात से आ रहा है कि खंडवा स्टेशन का रीडेवलपमेंट भी किया जाना है तथा जो प्लानिंग और डिजाइन अभी तक तय नहीं हो पाई है, इस कारण से गेज कन्वर्जन का निर्माण विभाग और ओपन लाइन का निर्माण विभाग अन्य कार्य है उनको करने में अधिक सोच रहा है, क्योंकि जो कार्य वो करेंगे और रीडेवलपमेंट में वह बाधा आ गई तो उसको फिर से तोड़ना पड़ेगा। इसके लिए दोनों जो सेक्शन है उनके द्वारा फूक फूक कर कदम रखे जा रहे हैं। तो यह एक बड़ी बात खंडवा जंक्शन पर चल रहे धीमी रफ्तार से कार्यों के बारे में सामने आई है। सोनी जी का कहना भी सही है कि यहाँ पर जो मंडल के कार्यशैली है वह भी काफ़ी धीमी इसी वजह से हो गई है, क्योंकि जो रीडेवलपमेंट का कार्य है वह अधिकारी रिस्क ना लेकर निर्माण कार्य तोड़ना ना पड़े, इसकी वजह से ही पूरी रफ्तार से यह कार्य पूरा नहीं किया जा सका। वैसे भी दिसंबर की डेडलाइन इन बड़े बड़े कार्यों की खंडवा स्टेशन पर दी गई है। ऐसी स्थिति में जो प्लेटफार्म को लिंक करने का कार्य है, प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से जो लाइन सनावद की ओर जा रही है उसको प्लेटफॉर्म नंबर तीन इस लाइन से लिंक किया जाना है, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यह जब तक नहीं हो पाता है तो उस स्थिति में ट्रेनें जो है खंडवा स्टेशन पर ही टर्मिनेट करना होगी। इंजन को आगे पीछे करने में भी दिक्कतों का सामना यहाँ पर आएगा, इसलिए यह कार्य पूरा होने का इंतज़ार यहाँ पर किया जा रहा है। लेकिन यात्रियों का तो इसमें नुकसान हो रहा है। इस बारे में आप अपनी राय हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ। आप सभी का धन्यवाद।